हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ डॉक्टर अंकिता, अश्विनी आयुर्वेद, अश्विनी गर्भ संस्कार केंद्र वडोदरा से। मैं एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हूँ और आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसको आपको आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ही करना है, ओके। और ये जो वीडियो है वो महामारी जो अभी चल रही है corona की, उसके अंदर लोगों में जो बहुत बड़ी समस्या हो रही है कि O2 माने ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है, तो उसको कैसे हम मेंटेन करें और कैसे बढ़ा सकते हैं, ओके। तो इसके बारे में है। तो मैं एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हूँ, मगर आज इस वीडियो में आपको मैं आयुर्वेदिक जो टिप्स हर बारी देती हूँ, मगर इस वीडियो में नहीं देने वाली, क्योंकि ऑलरेडी मैंने दी चुकी, मैंने दिया है अगले पिछले वीडियो में। तो आज हम एक्यूप्रेशर के बारे में बात करेंगे और थोड़े से प्राणायाम के बारे में बात करेंगे और आसन के बारे में बात करेंगे। जैसे आपको ऑक्सीजन लेवल आपका कम हो रहा है या फिर आपकी लंग्स की कैपेसिटी कम हो रही है, तो आपको क्या करना है, आपके पास ऐसे कोई भी गोल चीज़ है, जैसे हमारा बेलन भी हो गया तो वो भी चलेगा। तो उसको क्या करना है, ये जो हमारा हाथ है ना, उसका जो थंब है ना, उसके नीचे जो इतना सा पार्ट है, ये वाला, ये वाला, ये एक्यूप्रेशर पॉइंट के जो चार्ट होते हैं उसमें इसको लंग्स की जगह बताइए। लंग्स के लिए ये जो एक्यूप्रेशर पॉइंट है ये वाला है। तो आपको क्या करना है, कुछ भी आपके पास अवेलेबल है, बेलन भी चलेगा, तो बेलन को क्या करना है, ऐसे ऐसे हाथ में घिसना है। वैसे नहीं करना तो ज़मीन पर बेलन को रख दीजिए और हाथ को ऐसे ऐसे दबा, जैसे हम रोटी करते हैं ना, बनाते हैं ना, वैसे करते हैं ना, ये वैसे ही ठीक करना है। मगर आपके पास ऐसा कुछ भी एक्यूप्रेशर का इंस्ट्रूमेंट है तो आप इससे भी कर सकते हैं, जैसे ऐसे ऐसे कर सकते हैं, ओके। तो ये जो दोनों हाथ के जो थंब है उसके एग्जैक्ट नीचे का जो पार्ट है ऐसा, तो उस पर हमें एक्यूप्रेशर पॉइंट्स देना है ऐसे ऐसे करके। जैसे बेलन पर से भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ आपके पास डंड है तो उससे भी कर सकते हैं, किससे भी कर सकते हैं, मगर पॉइंट यहाँ ही देने हैं। फिर क्या करना है, आपके पास ऐसे चाबी है तो चाबी से भी आप इसको ऐसे प्रेस कर सकते हैं। जैसे कोई भी जगह है इसमें से और आपको पेन हो रहा है तो आप उस पर ऐसे वैसे पॉइंट दे, आपको प्रेशर देना है। प्रेशर देने से आपको थोड़ा सा चुभेगा, जैसे चुभने से ज़्यादा पेन ज़्यादा हो रहा है, चुभना नहीं चाहिए, पेन होना चाहिए। जहाँ पेन ज़्यादा हो रहा है वहाँ आपको तीस बारी यहाँ पर पॉइंट देने हैं। जहाँ भी आपको पेन है वहाँ भी तीस बारी करना है, ओके। और उसके अलावा ये जो ओटो की कमी होती है उसके साथ साथ आपको खांसी की भी प्रॉब्लम रहती है, तो ये जो पॉइंट हमारा जो अंगुष्ठ है, थंब है, उसमें ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला, वो वहाँ पर आप कर दो तो आपको जो खांसी की भी जो प्रॉब्लम है उसमें भी आपको राहत मिलेगी। और साथों साथ ये जो हमारे जो फिंगरप्रिंट चालू होती है ना, वहाँ पर भी एकदम से एकदम से छोटा सा होगा पॉइंट, वहाँ जब जहाँ से हमारी फिंगरप्रिंट चालू होती है ना, वहाँ यहाँ बीचों बीच रहेगा वो पॉइंट, तो वहाँ भी आप करो तो सर्दी होगी या खांसी होगी, खांसी के लिए ये, सर्दी के लिए ये पॉइंट हमें तीस तीस बारी दबाना है, मगर उसके पहले हमें बेलन या किसी से भी उसको ऐसे स्टिमुलेट कर देना है। स्टिमुलेट करने से क्या होगा, वो पॉइंट एकदम से एक्टिव हो जाएगा और उसके बाद हम उस पर तीस तीस बारी थर्टी थर्टी टाइम्स हम ये दबाएंगे, उसको पॉइंट देंगे तो वो पॉइंट स्टिमुलेट होगा और हमारी जो खांसी होगी, बहुत ज़्यादा प्रमाण में खांसी हो रही होती होती है तो वो कम हो जाएगी। और साथों साथ सर्दी की प्रॉब्लम ज़्यादा है, स्मेल नहीं आ रही है तो उसमें भी आपको राहत मिलेगी। ओके, और यहाँ भी आप ज़्यादा से ज़्यादा करो, आपको अभी आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है और coronapositive आया भी है तो भी आपको बहुत ही काम में आएगी ये चीज़। तो प्लीज़ आप खुद करें और दूसरों को भी ये पॉइंट के बारे में बता दीजिए। ओके, और साथ हाँ दोनों हाथ में करने हैं और दिन में कभी भी कर सकते हैं। थोड़ा सा खाया आपने, खाना खाया है, इसे coronapositive रहते हैं तो उनको बहुत ही लघुत्तम आहार लेना पड़ता है, लंघन करना पड़ता है और कम मात्रा में खाना पड़ता है। और जो हल्का भोजन होता है जैसे मूंग की दाल है, चावल का पानी है, ऐसा ऐसा एकदम से खिचड़ी है, ऐसा कुछ एकदम से हल्का पानी, हल्का खाना खाना है। और पानी के अंदर सड़ंग पानी पानी बोलते हैं वो भी आप ले सकते हैं। सड़ंग पानी माने वो पूरा नहीं लेना है तो it's okay, आप सौंठ का पानी बनाकर ले लो, सौंठ और साथ में आप धनिया धनिया पाउडर जो रहता है वो भी डालकर उबाल दो, उसको ठंडा कर दो और उसके बाद वो पानी पियो तो वो भी आपको बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। उसके साथ आपको प्राणायाम के बारे में मैं बताने वाली हूँ। तो प्राणायाम में सबसे बढ़िया प्राणायाम है अनुलोम विलोम। ओके, अनुलोम विलोम आपको करना है, उसके साथ साथ भस्त्रिका जो मेन है, ओके, भस्त्रिका बहुत ही मेन है तो वो भी करनी है। अनुलोम विलोम जैसे आप आपने कभी नहीं किया तो मैं आपको एकदम सिंपल से समझा देती हूँ। तो कैसे करना है, जैसे ये आपका लेफ्ट नोज हो गया तो उससे आपको श्वास लेना है और राइट से निकालना है, राइट से लेना है और लेफ्ट से निकालना है। ऐसे कैसे कितनी बारी करना है तो दस मिनट तक करना है। तो दस मिनट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बीस बारी करना है। तो एकदम धीरे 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 से करना है, कोई भी जगह पर श्वास को छोड़ अ, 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 बंद नहीं रखना, अंदर भी रखना नहीं है, बाहर भी नहीं रखना। ओके, जैसे बंद बोलते हैं ना, वो नहीं करना है आपको, कुंभक नहीं करना है, सिर्फ लेना है और छोड़ना है। जैसे देखिए एक बारी मैं करके दिखाती हूँ।
एकदम धीरे धीरे से करना है। उसके साथ आपको भस्त्रिका करनी है। भस्त्रिका आपसे शायद नहीं हो पा रही है, आप बेड रेस्ट हो शायद, तो आप अनुलोम विलोम तो कर ही सकते हो और भस्त्रिका नहीं कर सकते तो कोई दिक्कत नहीं। आप ऐसे करके श्वास को सिर्फ लेना है और छोड़ना है, ऐसे ऐसे करके सिर्फ लेना है और छोड़ना है। और जिसको भस्त्रिका कर सकते हो आप, ऐसी कंडीशन नहीं, आप सिर्फ होम क्वारंटाइन हुए और बहुत ही कम लक्षण है, माइल्ड है या मॉडरेट है, तो आप ऐसा कर सकते हैं जैसे इतना कितनी देरी तक करना है, पाँच मिनट तक करोगे तब भी अच्छा रहेगा। मगर साथ में अब ऐसा लगे कि पाँच मिनट करते करते हम थक गए तो बीच बीच में आप रेस्ट ले लेकर कर, कर सकते हैं, ओके। और तीसरा महत्वपूर्ण है, आप भ्रामरी करो। भ्रामरी क्यों करना है? भ्रामरी से O2 level बढ़ने वाला नहीं है, थोड़ा सा बढ़ेगा मगर ज़्यादा तो नहीं बढ़ने वाला। तो हमें क्यों करना है? क्योंकि corona की वजह से हम मानसिक रूप से बहुत ही एकदम से हिल जाते हैं कि कह, कह सकते हैं कि मानसिक बीमार हो गए लोग, तो उसके कारण ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो भ्रामरी एक ऐसी चीज़ है, ऐसा प्राणायाम है कि जो आपको ये मेंटल क्राइसिस जो हुआ है आपके साथ उसमें से आप बाहर निकल सकते हैं। तो भ्रामरी कैसे करेंगे? तो हमारा जो अंगुष्ठ है ना उसको इसको अंदर दबा दो, ये पूरा अंदर दबा दो और ऐसे करके श्वास लेना है और छोड़ना है, ऐसे भमरे जैसे आवाज़ करते हैं। देखिए ये आपको जितना आप लंबा कर सको उतना लंबा करना है, मगर इतना सारा आपको याद नहीं रहता तो सिर्फ ऐसा कर सकते हैं। ये जो दोनों उंगलियां हैं ना उसको ऐसे अंदर डाल दो, बाहर का, बाहर की जो आवाज़ है आपको नहीं आनी चाहिए, और आंखें बंद कर कर ऐसे करके भी भ्रामरी कर सकते हैं, ओके। तो हमारे तीन प्राणायाम हो गए, अनुलोम विलोम, दूसरा है भस्त्रिका और तीसरा है भ्रामरी, ओके। उसके बाद मैंने आसन के बारे में बताया था। तो आसन आपको भुजंग आसन करना है। भुजंग आसन करने से भी आपका, आपकी जो लंग्स की कैपेसिटी हो, होती है ना वो बढ़ जाती है। तो प्लीज़ ये जो मैंने तीन चीज़ें बताई है उसमें थोड़ा सा डाइट का भी बोल दिया मगर चलेगा। तो पहला है एक्यूप्रेशर पॉइंट, दूसरा है प्राणायाम और तीसरा है भुजंग आसन आसन, ओके। भुजंग आसन करना है। भुजंग आसन से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो ये आप वीडियो ध्यान से एक बार देख लेना और कोई क्वेश्चन है आपके तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से आप बोलना और मैं आपके सारे जवाब दूंगी, ओके। और एक बात कि जैसे आप कोई, आपको, आप coronapositive है और आप होम क्वारंटाइन हैं तो आप बहुत ज़्यादा पैनिक मत हो। आप पहले आयुर्वेदिक दवाई ले लीजिए। आयुर्वेदिक दवाई आपके नज़दीक की जो भी आयुर्वेदिक क्लिनिक है, डॉक्टर आप जानते हैं किसी से, किसको जाने जानते हैं उसको पूछिए और वैसे ले लीजिए दवाई। और उसके साथ साथ आप एलोपैथी दवाई जो है सारी, जो प्रोटोकॉल के अनुसार दी गई है, सरकार ने जो दी है, वो आप फॉलो करो, वो भी लो और साथ में ये जो मैंने बताया वो भी करो। तो आपको जो सिम्टम्स आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ते रहते हैं वो नहीं बढ़ेंगे और आसानी से आप इसमें से बाहर निकल जाएंगे। तो प्लीज़ ये वीडियो आप ध्यान से देखना और आपके जो फ्रेंड्स फैमिली है उनके साथ ज़रूर से ट्राई शेयर करना और उसको ट्राई करना, ओके। और पहले फिर से मैं बता दूं एक बारी कि पूरे पॉइंट कौन से थे। ये लंग्स की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए ये वाले, खांसी के लिए ये वाला और सर्दी के लिए ये वाला, ओके। और जिसको सिर दर्द है उसके लिए ये वाला, ओके। ये जो अंगूठे के ऊपर वाला जो पार्ट है वहाँ पर आप प्रेशर आउट दोगे, थोड़े से प्रेशर दोगे तो उसको भी सिर दर्द में भी आराम रहेगा, ओके। और कुछ आपको जानना है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आपकी कमेंट शेयर करना।